एपिसोड नंबर 45 की स्टार्टिंग होती है और फूजिन चेन यान को देख मन में कह रहा होता है अच्छा है, सब कुछ मेरी प्लानिंग के हिसाब से हो रहा है। और फिर सीन शिफ्ट होकर हमें नेक्स्ट डे की मॉर्निंग दिखाई जाती है, जहां एक मेड कह रही होती है, मिस यान, ये आपके कपड़े हैं जो मास्टर फूजिन चेन ने तैयार करवाए हैं और आप इन्हें बड़े सावधानी से चुने। फिर यान उससे कहती है, हाँ ठीक है, तुम्हारा शुक्रिया। और फिर वो मेड पीछे घूमती है और ब्लश कर हंसते हुए मन में कहती है, मास्टर फूजिन ने मिस यान को कपड़े दिए और एक पुरुष महिला को तभी कपड़े देता है जब वो उनको खुद उतारना चाहता हो। और फिर वो तेजी से वहाँ से निकल जाती है और वहीं यान उसे ऐसा जाता देख हैरान होती हुए मन में कहती है, यहाँ के लोग बहुत ही ज्यादा अजीब है। और फिर यान उस बॉक्स से ड्रेस निकालती है और उस ड्रेस को देख कहती है, ये ड्रेस तो बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव है। और फिर यान उस ड्रेस को पहन लेती है और कहती है, मास्टर फूजिन चेन ने इस ड्रेस को बड़ी सावधानी से चुना है, वो सच में अपनी मॉम की बहुत ही ज्यादा परवाह करते हैं। तो ठीक है, अब मुझे भी कड़ी मेहनत करनी होगी और उनकी गर्लफ्रेंड होने की अच्छी एक्टिंग करनी होगी। और फिर यान नीचे आती है और फूजिन चेन से कहती है, good morning master Fujin Chen. और वहीं फूजिन चेन उसे उस ड्रेस में देख दंग रह जाता है और फिर वो उससे कहता है, आओ और नाश्ता कर लो और हम जल्द ही पुरानी हवेली के लिए निकलेंगे। तब यान कहती है, हाँ ठीक है। और फिर फूजिन चेन मन में कहने लगता है, अगर मैं उसे इसी तरह देखता रहा तो मैं खुद पर कंट्रोल नहीं रख पाऊंगा। और वहीं यान ब्लश करती हुए मन में कहती है, वो इस तरह से रिएक्ट क्यों करता है और क्या मैं इस ड्रेस में अच्छी नहीं लग रही हूँ। और तभी फूजिन चेन उससे कहता है, तुम इस ड्रेस में बहुत ही अच्छी लग रही हो। और फिर वो उसे देखने लगती है और मन में कहती है, मास्टर फूजिन चेन। और फिर वो उससे कहती है, आपका शुक्रिया। और फिर सीन शिफ्ट होकर हमें फू फैमिली का ओल्ड मेंशन दिखाया जाता है, जहां पर बटलर कह रहा होता है, मास्टर मैडम आपका ही इंतजार कर रही थी। और वहीं यान मेंशन को देख मन में कहने लगती है, ये तो बड़े ही आश्चर्य की बात है, सबसे शक्तिशाली परिवार के रूप में फू परिवार की हवेली असाधारण बिल्कुल नहीं है और ये मेंशन बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है लेकिन बहुत ही सुंदर है और बस यहाँ पर कुछ ही नौकर है। और फिर यान कहती है, यहाँ की हवा कितनी ताजी है और कितनी शुद्ध। फिर फूजिन चेन उससे कहता है, क्या तुम्हें ये अच्छा लगा? तब यान कहती है, हाँ ये लोगों को आराम महसूस दिलाता है और ये रहने के लिए बहुत ही अच्छी जगह है। और फिर फूजिन चेन मन में कहता है, मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ कि तुम्हें ये पसंद आया। और फिर यान फूजिन चेन से कहती है, मैं गिफ्ट लेना चाहती थी लेकिन तुमने मुझे रोक दिया, क्या ये सही रहेगा? जब मैं तुम्हारी मॉम से मिलूंगी तो वो क्या कहेंगी? और तभी फूजिन चेन की मॉम चिल्लाते हुए कहती है, कमीने बच्चे तुम हमेशा इतनी देर से क्यों आते हो? और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 45 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।